हाई फ्रेंड्स मदूर की चल में आपका सागत है आज मैं आपके लिए ला रहे हूँ आवला कैंडी किस तरह बनाना है यह बताओंगी और च्टोर किस तरह करके रख्ते हैं हम इसे आवला को यह बताओंगी आवला यह छोटा अवला है आपने बड़े आवले देखें гл medida कोवल्या शक बाएंने कती अखिश. कहती है आपливо कोषक बनांक में हो चाणरनों चाहते शाबस कीवली ख़र चाद वाया शक्वावयो कर दोगने चाेशल गर्याम और काला करतेा हля लीज़क दाटर में पे SMITH के अंदर पानी और रिंगी और उसके ओपर मैंने इच्छानी रखा है अब आवलो को इसके अच्छानी दस मिनिट के लिए हम इसे स्टीम होने देंगे आवला गुनकारी चीज है बालो के लिए अच्छी है और विटामिन सी मिलता है अगर हम एक दिन दस ग्राम आवला खाते हैं तो एक दिन के लिए हमें विटामिन सी मिल जाता है हमें यहिखमार छाते हैं और 100 ग्रायां क खांगे तो आट दिन का विटामिन सी मिलता है growing a इसलिए हर रोज दस ग्राम को भी खाएंगे ना तो भी आपको लिटामिन सी मिल जाएंगा और बालों के लिए भी बहुत अच्छा रहता है इसलिए आउला रोज खाना चाहिए तो देखना है आमें कैसे बनाना है कि दस मेट कम्टिट हो गए ग्यास को हम बन करेंगे और निकाल लेंगे बहार कि स्टीम हो गए है आउले आउलो को बहार निकाल लेंगे इस तरह कि पान को हम सब्सक्राइब निकाल लेंगे कड़े को मैंने ग्यास के उपर रखा है ग्यास पॉन करेंगे और उसके अंदर हम यह आउले डालेंगे थोड़े आउले डालेंगे थोड़ी शक्र डालेंगे उसके उपर फिर वापस से आउले डालेंगे और उसके उपर शक्र डालेंगे और इसे इस तरह में मिक्स करना है आलो को गरम गरम ही है उसमें शक्कर डालेंगे तो जल्दी मेल्ट हो जाएंगी इस तरह मिक्स करना है उसे और मैंने काला नमक भी लिया हुआ है उसके अंदर हम अभी भी डाल सकते हैं तो ड्राय करने के बाद भी उसके उपर से हम डाल सकते हैं फ्रेम को रोह ही रखेंगे आवले गरम है इसलिए शक्कर बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है और हलके हातों से इसे मिक्स करना है आवले सॉफ्टे ले तो फिर उसके तुकड़े भी हो सकते हैं इसलिए हमें हलके हातों से उसे मिक्स करना है अब धूप में रखे भी बना सकते हो और इस ग्यास पे भी रखे सकते हो ग्यास पर रखे बनाएंगे तो जल्दी हो जाएंगे और धूप में रखेंगे तो फिर दी दिन लग सकते हैं जब तक शकर मिल्ट में होती तब तक हमें धूप में रखना पड़ता है और ग्यास में तुरण काम हो जाता है फ्रेम को बड़ा करेंगे अगर हमें ड्राय करना है तो इसे हम एक दिन के लिए चासनी में ही रहने देंगे और चासनी को छान के निकाल लेंगे और इसे दूप में रख सकते हैं आवलो को इसे पकने देंगे और अवलो को इसे दूप में घंडा होने के बाद और हमें केंडी बनाना है तो फिर एक दिन इसी तरह हमें चासनी में रहने देना पड़ेगा शकर भी मेल्ट हो गई है अभी हम इसे नीचे उतार लेंगे इसमें काला नमक भी डाल दूंगी मैं भी काला नमक से टेस्ट अच्छा आता है मुचे इसकी कैंडी बनाना है इसलिए मैं एक दिन के लिए इसी तरह रहने दूंगी फिर आपको बताऊंगी कि किस तरह करना है ग्यास को आफ कर दोंगी एक दिन के लिए मैंने आवना इसी तरह रखा हुआ ता चास्नी में अधी हम उसे चास्नी को निकाल लेंगे इस तरह अधी हम इसे थाली में निकाल लेंगे इस पर निकाल लेना है और दूप में रख देंगे दो दिन के लिए दूप में रखना पड़ेंगा इसकी कैंडी बनाना है आपको तो दूप में रखना जरूरी है और इस तरह हम स्टोर करके भी इसे रख सकते हैं खरात नहीं होगी है इस तरह हमें थाली में अच्छी तरह से रखना है इस तरह अलग-अलग करके रखेंगे ताकि जल्दी सोख जाए कड़ी दूप में रखेंगे ना तो दो दिन में भी अच्छी तरह से सोख जाएंगे और सोखने के बाद आप चाहो तो पिठी सक्कर भी इसके उपर से डाल सकते हैं इस तरह से हमें धूप में रखना है और दो दिन के बाद आप जागने पर सकते हो तो आज के मेरी छोटे मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें जिन्होंने अब तक मेरे वीडियो को सब्सक्राइब किया है वो सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते आगले रेशिपी के साथ बाई